हेलो गाइस तो सभी को जय हिंद। तो आज सत्ताईस फरवरी और आज से हम अपना यूपी पुलिस के लिए डेली का टारगेट शुरू करने जा रहे हैं। तो ये वीडियो थोड़ा सा लंबा जाएगा तो आप मैनेज कर लीजिएगा, क्योंकि हम इसमें डिस्कस करेंगे कि किस सब्जेक्ट को कैसे और कहाँ से कवर करना है। तो आगे बढ़ने से पहले, सबसे पहले जो भी किसी भी एग्जाम की तैयारी कर रहा है तो उसके पास हमेशा दो चीज़ होनी चाहिए। सबसे पहले तो उसके पास उस एग्ज़ाम का सिलेबस होना चाहिए और उसके बाद एक डायरी होनी चाहिए जिसमें आप अपना डेली का टारगेट बना के अपने टारगेट को आराम से कवर कर सकें। तो अब सिलेबस और एक डायरी आपके पास होना चाहिए। ज़रूरी नहीं है कि डायरी होना चाहिए, कोई भी रफ होना चाहिए जिस पे आप लिख सको डेली का अपना टारगेट। तो रफ भी होगा तो काम चल जाएगा। तो अगर आप लोगों के पास ये यूपी पुलिस का सिलेबस नहीं है तो मैं इसे टेलीग्राम पर डाल दूंगा, इसे आप अपने मोबाइल में स्क्रीनशॉट करके रख लीजिएगा। तो अब हम बात करते हैं कि हमारे यूपी पुलिस में चार सब्जेक्ट हैं, हिंदी, मैथ, रीजनिंग और जीके। ये चार सब्जेक्ट आते हैं। तो उसको मैंने यहाँ पे एक एक सब्जेक्ट को लिख रखा है, किसमें कितने चैप्टर दिए हैं और कौन कौन से टॉपिक वाइज दे रखे हैं। तो हम सबसे पहले देख लेते हैं हिंदी को। तो हिंदी के लिए मेरे पास जो बुक है वो है, हिंदी के लिए मेरे पास जो बुक है ये है आदित्य पब्लिकेशन की है, जो कि नया नया एडिशन है 2023 का। तो मेरे पास यही एक बुक है, ये भी बहुत अच्छी बुक है। अगर आपके पास कोई भी बुक है तो काम चल जाएगा, ज़रूरी नहीं है कि यही बुक हो, बस एक अच्छी बुक होनी चाहिए जो कि नई एडिशन वाली होनी चाहिए। तो हिंदी में हमारा टोटल 20 चैप्टर हैं। तो हिंदी को मैं अपने हिसाब से तीन भागों में बांटता हूँ, व्याकरण, शब्दार्थ और रचनाएं। व्याकरण में समास, संज्ञा, सर्वनाम, लिंग, क्रिया विशेषण, ये सब चीज़ें आ जाती हैं। और शब्दार्थ में विलोम, पर्यायवाची, तत्सम, तद्भव, अनेकार्थी, मुहावरे, लोकोक्तियाँ, ये सब चीज़ें आ जाती हैं। और रचनाओं में कवि, लेखक और इसी में हिंदी के प्रसिद्ध पुरस्कार भी आ जाते हैं। तो हिंदी को मैं तीन भागों में बांट के और इन तीनों चीज़ों को हम एक साथ पढ़ेंगे ताकि हमें लास्ट में जाके कोई दिक्कत ना हो। हम इन तीनों चीज़ों को एक साथ बहुत ही आसानी से, बहुत ही अच्छी तरीके से कवर कर लेंगे, एकदम आराम से हमारा कवर हो जाएगा, टेंशन की कोई बात नहीं है। इसके बाद हम बात कर लेते हैं मैथ की। तो मैथ में टोटल पंद्रह से सोलह चैप्टर दे रखा है, जो कि केवल अंक गणित दे रखा है और थोड़ा बहुत मेंसुरेशन दे रखा है। तो मैथ के लिए जो मेरे पास बुक है वो ये वाली है, आर डब्ल्यू ए की मैथ की बुक है, अर्थ अर्थमेटिक करके है। इसमें बहुत ज़ोरदार दे रखा है। इसमें टोटल इसमें टोटल 2000 के 2000 प्लस क्वेश्चन दे रखा है, जिसे हम आराम से दो ढाई महीने में आराम से बहुत अच्छे से ख़त्म कर लेंगे। तो मैथ की मेरे पास यही बुक है, अगर आप चाहे तो इसे ले सकते हैं, लेकिन ज़रूरी नहीं है। अगर आपके पास कोई भी बुक है, कोई भी बुक अगर आपके पास है तो आप कोई भी बुक फालतू पैसा ख़त्म मत करना। अगर नहीं है तो ये बुक आप ले सकते हैं, अगर नहीं है तब लेना, अगर है कोई बुक तो मत लेना। तो मैथ में हमारे पास टोटल 15 से 16 चैप्टर हैं। तो मैथ में अगर आपने किसी टीचर का बैच खरीद रखा है तो आप वहां से अपना मैथ कवर कर लीजिएगा, क्योंकि हर टीचर अपने आप में बेस्ट होता है। अगर नहीं किसी का बैच लिया है तो मैं बता दूंगा कि आपको मैथ यूट्यूब से फ्री में कहाँ से कवर करना है, ठीक है। तो इसके बाद हम आ जाते हैं जीके और जीएस में। तो यहाँ पे जीके और जीएस का मैंने पूरा सिलेबस यहाँ पे लिख रखा है, इतने ही टॉपिक जीके और जीएस में दे रखा है, आप चाहे तो इसे स्क्रीनशॉट लेकर रख सकते हैं। तो हम क्या करेंगे, जीके और जीएस में सबसे पहले तीन सब्जेक्ट को लेकर चलेंगे। सबसे पहले इतिहास और उसके बाद संविधान और यूपी जीके। इतिहास, संविधान और यूपी जीके, और इसके साथ में हम करंट अफेयर को लेकर चलेंगे। सबसे पहले इन चारों सब्जेक्ट को अच्छे से ख़त्म करेंगे, उसके बाद हम किसी और सब्जेक्ट को पढ़ेंगे, ठीक है।
तो ये सब चीज़ें कहाँ से करनी है, मैं अभी इसको, इसके बारे में आगे आपको बताऊँगा। तो इसके बाद हम बात कर लेते हैं रीजनिंग की, जो कि हमारे एग्जाम में बहुत बड़ा रोल निभाता है। तो अगर आपने रीजनिंग का किसी से क्लास ले रखा है, किसी टीचर का आपने बैच ले रखा है, तो आप वहाँ से अपना रीजनिंग धीरे धीरे करके कवर कर लीजिए। अगर नहीं ले नहीं ले रखा है तो मैं बता दूँगा कि आपको यूट्यूब से किससे आपको फ्री में पढ़ना है, बहुत ही अच्छे से आप वहाँ से अपना कवर कर लेंगे। ये थे हमारे चारों सब्जेक्ट जो हमारे एग्जाम में आता है, जिसको हमने अभी डिस्कस किया। और एक बात, अगर हो सके तो आप लोग ये एटलस, एक एटलस अपने पास रखिएगा। अगर आपके पास कोई है तो ठीक है, अगर नहीं है तो आप खान सर का एटलस मंगा लीजिएगा, जो कि सौ रुपये का पड़ता है, शायद ऑनलाइन भी सौ एक सौ दस का पड़ता है। अगर हो सके तो आप लोग मंगा लीजिएगा, इसकी बहुत ज़रूरत पड़ती है। तो चलिए देख लेते हैं कि आज का हमारा Target क्या है। तो आज पहला दिन है, तो आज हम बहुत ज़्यादा कुछ नहीं करेंगे, बहुत ही नॉर्मल चीज़ करेंगे। तो आज है हमारा पहला दिन, तो हम सबसे पहले क्या करेंगे, कैलकुलेशन, क्योंकि कैलकुलेशन इतना ज़्यादा ज़रूरी है जिसकी कोई हद नहीं। बिना कैलकुलेशन के आज के समय कोई कंपटीशन नहीं है। तो हम सबसे पहले करेंगे कैलकुलेशन, एक से लेकर पाँच तक वर्ग, एक से लेकर पाँच तक घन याद करेंगे। ये बहुत नॉर्मल चीज़ है, सब लोग याद कर लेना। उसके बाद हम उठाएंगे हिंदी, तो हिंदी में हम वर्णमाला पढ़ेंगे, वर्णमाला के थ्योरी पढ़ेंगे और वर्णमाला को हम चार से पाँच दिन में आराम से नोट्स और इसके क्वेश्चन को प्रैक्टिस करके आराम से चार से पाँच दिन में पढ़ेंगे। उसके बाद हम दस विलोम, दस मुहावरे, दस वाक्यांशों के लिए एक शब्द, इन चीज़ों को पढ़ेंगे। उसके बाद एक पर्यायवाची, भाई एक पर्यायवाची, पर्यायवाची बहुत ज़रूरी है। हम एक पर्यायवाची को अच्छे से लिख के याद करेंगे, उसको नोट्स भी बनाएंगे। और उसके बाद हम मैथ में क्या करेंगे, लस और मस एक छोटा सा चैप्टर है, लस और मस का बीस क्वेश्चन हम करेंगे, केवल बीस क्वेश्चन। इसका लेवल हम धीरे धीरे अपना क्वेश्चन बढ़ाते जाएंगे। उसके बाद जीके और जीएस में हम क्या करेंगे, हिस्ट्री का एक क्लास लेंगे खान सर का, जो कि अड़तीस मिनट का है। और अगर आप इसे एक दशमलव पाँच की स्पीड में देखेंगे तो आप इसे तेईस से चौबीस मिनट में आप ख़त्म कर देंगे। उसके बाद हम पॉलिटी का एक क्लास लेंगे, जो कि यूट्यूब पे आपको फ्री में मिल जाएगा, वो भी खान सर का है, जो कि छियालीस मिनट का है और ये भी तीस मिनट में ख़त्म हो जाएगा, एक दशमलव पाँच की स्पीड में आप देखेंगे तो। तो हिस्ट्री और पॉलिटी यानी इतिहास और संविधान, इन दोनों का क्लास आपको, इन दोनों की प्लेलिस्ट आपको यूट्यूब पे फ्री में मिल जाएगा, आप लोग वहाँ से देख सकते हैं। उसके बाद हम यूपी जीके का एक क्लास लेंगे, जो Target विद अंकित पे अंकित सर ने कराया है, हम उन्हीं को पढ़ेंगे, जो कि 25 से 26 यूपी स्पेशल का क्लास है, जो कि बहुत है। तो यूपी स्पेशल का क्लास वन आपको लेना है। उसके बाद मैं करूंगा करंट अफेयर गौरव सर का, जो उन्होंने कल पढ़ाया था। तो मैं एक दिन पहले का देखता हूँ, जो एक दिन बीत गया है, इसलिए देखता हूँ क्योंकि उसे एक दशमलव पाँच की स्पीड में आराम से भगा के देख सकता हूँ। अगर आप चाहे तो करंट अफेयर ले सकते हैं, चाहे तो नहीं ले सकते हैं, ये आपके ऊपर है। अगर आप चाहे तो क्लास ले सकते हैं, आप चाहे तो क्लास नहीं ले सकते हैं। अगर आप एक दशमलव पाँच की स्पीड में क्लास लेंगे तो आप तीस और चालीस मिनट के अंदर में क्लास आराम से ख़त्म कर देंगे। उसके बाद हम रीजनिंग में कुछ नहीं करेंगे, केवल पचास क्वेश्चन रीजनिंग के लगाएंगे, जो एसएससी के प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन टेक्स्ट बुक पे दिए हुए हैं। और बाकी रीजनिंग में क्या करना है, कहाँ से पढ़ना है, वो मैं कल आपको आराम से बताऊंगा कि, कि कौन से टीचर से आपको फ्री में रीजनिंग पढ़नी है और कहाँ से पढ़नी है, कैसे करना है। ठीक है, तो आज के लिए यही हमारा Target है, बहुत ज़्यादा नहीं है, ये आपका आराम से कवर हो जाएगा।